आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
The question is amoeba moves by cilia, flagella, pseudopodia, two of the above. बात करें यहाँ पे अमीबा की तो अमीबा हमारा एग्जाम्पल है प्रोटिस्टा किंगडम का। अब प्रोटिस्टा किंगडम के अंदर हमारे सभी यूनिसेलुलर यूकैरियोट्स आएंगे। ओके, जो प्रोकैरियोट्स हैं उनको रखा गया है मोनेरा किंगडम के अंदर, बट बट यहाँ पर बात करें प्रोटिस्टा किंगडम की तो यहाँ पर यूकैरियोट्स तो होंगे बट वो हमारे सभी सिंगल सेल्ड यूकैरियोट्स होंगे। ओके, और प्रोटिस्टा के अंदर हमारे आते हैं प्रोटोजोआन्स, तो यहाँ पर जो अमीबा है हमारा वो प्रोटोजोआन का एग्जाम्पल होगा। जितने भी हमारे प्रोटोजोआन्स हैं वो हेटेरोट्रॉप्स हैं and live as a predator और पैरासाइट्स। अब यहाँ पे अमीबा की बात करें तो जो अमीबा है वो मूव करते हैं या अपने प्रे को कैप्चर करते हैं with the help of false feet, जिनको हम क्या कहेंगे, शूडोपोडिया। ओके, तो यहाँ पर जो अमीबॉइड मूवमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल है वो शूडोपोडिया होंगे। यहाँ पर हम डायग्राम की हेल्प से भी देख सकते हैं ये अमीबा है, ये प्रे है। तो अमीबा जो है वो शूडोपोडिया की हेल्प से इस प्रे को कैप्चर करता है और आगे की तरफ मूव करता है। तो फर्स्ट दिया गया सीलिया, तो सीलिया और फ्लैजिला दोनों हमारी हेयर लाइक आउटग्रोथ होंगी किसकी, सेल मेम्ब्रेन की। सीलिया को अगर हम फ्लैजिला से कंपेयर करें तो वो कंपेयर, वो इससे क्या होते हैं, छोटी होती हैं। फ्लैजिला हमारे लॉन्गर होते हैं और रिस्पॉन्सिबल है सेल की मूवमेंट के लिए। तो ये दोनों गलत होंगे। Correct option is option number third, that is pseudopodia.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।